और मेरे गाडनस आप सब कैसे हैं आपका मेरे चैनल आरोनम पर स्वागत है आज मैं आपको गुल्दावदी के पौधों की दोबारा से फ्लावरिंग करने के लिए कटिंग करने का तरीका बता रही हूं ऐसे आप कटिंग कर दें दुबारा अच्छी फ्लावरिंग लेने के लिए कटिंग करके ऐसे छोड़ दें फिर दस से बारा दिन में अच्छी सी कलियां आने लगेंगी जैसे आप देख रहे हैं चाहे आप गंबले में लगाएं या आप जमीन में लगाएं चाहे कहीं भी हो पुराने डालों की कटिंग करके छोड़ दें और दस से बारा दिन में अच्छी कलियां के अच्छी फ्लावरिंग करेंगी जैसा कि आप सब जानते होंगे कि गुल्दावदी में बहुत सारे कलर आते हैं रेड एलो वाइट चैडड पिंक आ दिया है तो मेरे पास सारे कलर लगभग करके हैं और सब की मैंने कटिंग करी थी सब में कलियां आ गई हैं दुबारा से फूल खिलने लगेंगी यह आप देख रहे हैं वाइट कलर है रेड कलर है मरून है एलो है इसमें अच्छी फ्लावरिंग हुई है दूसरी बार एप्रेल के महीने में आप भी ऐसे करिए और अच्छी फ्लावरिंग मिलेगी दुबारा से आपको मेरा चैनल देखने के लिए बहुत बहुत धन्नवाद आप मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और मेरे सारे वीडियो जरूर देखें फिरgesetz continuously ओाब। कर आपको मेरे सुटब भीकाइब ुबाग कमेंकी लाद मुटब्स काट्चिए सेलिकतितन के एाद़ किस्मटर पणेदा और ऑ्र्म्टर हाथ पीपना, पीपना, प्रिक्थ थाद और